हाँ तो आज का जो टॉपिक है अपना अव्यय, ठीक है? अगर आपकी थोड़ी सी पलक झपकी तो ये टॉपिक आपके हाथ से निकल जाएगा। थानेदार का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक फेमस है, सिविल सर्विसेज का सबसे पसंदीदा टॉपिक है, CET का सबसे पसंदीदा टॉपिक है। चलो, बहुत ही गजब का टॉपिक अव्यय होता क्या है। पहली बात तो ये मैंने थोड़ी सी परिभाषा लिखी है, बहुत बड़ा टॉपिक है, बड़े ही ध्यान से करना, एक एक नस चेक करेंगे कि ऐसे शब्द, पहली बात तो अव्यय जो है, मैं अव्यय बोलूं या अविकारी बोलूं, चलो यहीं लिख देता हूं। अव्यय एक्चुअली अविकारी शब्द होता है, ये तो मैंने आपको पहले खैर बता दिया था। अव्यय जो होता है वो अविकारी शब्द होता है, ठीक है, ये बात आपको पता ही है। और ये मैंने कहा था कि अविकारी शब्द के प्रकार मैंने लिखवाए थे, वो यही प्रकार है, क्योंकि ये जो अव्यय के प्रकार है वो अविकारी के प्रकार है, ठीक है, ओके। और विकारी आप जानते हो, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण विकारी शब्द है। पहली बात अपन अव्यय की परिभाषा जान लेते हैं। तो परिभाषा ऐसी रहेगी कि ऐसे शब्द जिनमें लिंग, वचन, पुरुष, कारक आदि के प्रयोग से कोई विकार उत्पन्न नहीं होता, मतलब इन पर कोई फर्क नहीं पड़ता, वो आपका अव्यय कहलाता है। ये तो होगी इसकी डेफिनेशन। अव्यय बेसिकली चार प्रकार का होता है, यह सबसे बड़ा मुद्दा है। एक एक चीज समझनी, डेफिनेशन से कोई क्वेश्चन नहीं आता, डेफिनेशन भी आ जाता है कि ऐसे शब्द जिनके लिंग, वचन, पुरुष, कारक आदि के प्रयोग से कोई विकार उत्पन्न नहीं होता, क्या कहलाता है? संज्ञा, सर्वनाम, अव्यय। तो आंसर क्या हो जाएगा? अव्यय, ठीक है। अव्यय के चार प्रकार है और जो अव्यय के प्रकार हैं वही आपके अविकारी शब्दों के प्रकार है, ठीक है ना, बिल्कुल। क्रिया विशेषण अव्यय, संबंध बोधक अव्यय, समुच्चय बोधक अव्यय और विस्मयादि बोधक अव्यय। और ये ध्यान रखना, इस हिसाब से पढ़ाने वाला हूं इस टॉपिक को। सिविल सर्विसेज तक किसी भी एग्जाम में, सब इंस्पेक्टर के हिंदी तक किसी भी एग्जाम में अगर सिंगल क्वेश्चन बाहर चला जाए तो मुझे बता देना, ठीक है। और मैंने मेहनत करी कि 20-21 पेज भरे हैं इसके अंदर, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए अपन एक एक का पोस्टमार्टम करते हैं। पहले आपको हेडिंग लगानी है क्रिया विशेषण अव्यय। क्रिया विशेषण अव्यय सीधी सी बात है, जो क्रिया की विशेषता बताता है वो क्रिया विशेषण अव्यय कहलाता है। लेकिन क्वेश्चन यहां से नहीं आएगा, क्वेश्चन आएगा क्रिया विशेषण अव्यय के ऑप्शन में आ जाएगा, इनमें कौन सा विशेषण है, क्रिया विशेषण। अब क्रिया विशेषण अव्यय खुद चार प्रकार का होता है, क्रिया विशेषण अव्यय खुद चार प्रकार का होता है, लेकिन क्वेश्चन कितना आ सकता है, इन शब्दों से कोई क्वेश्चन आके पूछ लेगा। अगर स्थानवाचक ना पूछे तो सीधा मोटा मोटी वो क्रिया विशेषण हो जाएगा। वो खैर मैं जैसे क्वेश्चन लूंगा तब बताऊंगा। तो आपको हेडिंग लगानी कि क्रिया विशेषण अव्यय, यानी कि वह अव्यय जो क्रिया की विशेषता बताए वो क्रिया विशेषण अव्यय कहलाता है। क्रिया विशेषण अव्यय चार प्रकार का होता है।
अब है पढ़ने, शुरुआत अब अपन करने जा रहे हैं आज के सेशन की, और नंबर एक लगाओ स्थानवाचक क्रिया विशेषण। वैसे तो मोटा मोटी छोटे एग्जामों में 80 परसेंट मामला सेट हो जाता है कहां से, लेकिन आजकल क्या है कि पेपर बहुत डीप बनने लग गए छोटे से छोटे एग्जाम में भी, इसलिए कहां से मामला बैठेगा नहीं, इसलिए मैंने कुछ इंपॉर्टेंट शब्द लिख दिए हैं, उन शब्द की आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। अव्यय जितना इंपॉर्टेंट कोई टॉपिक नहीं है, ध्यान रखना, क्रिया से भी मुश्किल है अव्यय, ध्यान रखना, ठीक है। इसलिए स्थानवाचक क्रिया, नाम से पता चला स्थान, तो क्वेश्चन क्या करना है, कहां, कि राम कहां गया, रवि कहां गया, ठीक है। मतलब वैसे तो कहां से आंसर आ जाता है, लेकिन कभी कभी नहीं आता, इसलिए कुछ वर्ड याद कर लो। जैसे सेंटेंस में आपको दिख जाए आगे पीछे ऊपर नीचे यहां वहां कहां जहां तहां सामने बाहर भीतर अन्यत्र सर्वत्र दूर आदि, ये वर्ड जब भी आ जाए तो आपको देखना है कि अच्छा ये सब स्थान सूचक है, कहां गया, ऊपर गया, कहां गया, नीचे, कहां है, दूर, ऐसा मतलब आ जाएंगे, ठीक है। वैसे इधर उधर किधर गया है, जिधर भी गया है, दाएं बाएं, इस ओर उस ओर, किस ओर, एक तरफ दूसरी तरफ, आर पार, ठीक है। मतलब वैसे कोई रटना नहीं है इनको, प्रैक्टिस कर लो, थोड़ी याद हो जाएंगे ना, तो मतलब ये जैसे मैं सेंटेंस लूंगा तो आपको समझ में आ जाएगा। ये स्थानवाचक क्रिया विशेषण के कुछ पहचान है, ठीक है। जैसे मैं एग्जाम्पल लेता हूं इसका, जैसे कि राहुल बाहर सोता है, ये तो आपका कहां से कहां से प्रश्न जब करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा कि राहुल कहां सोता है, तो राहुल बाहर सोता है। आंसर आ गया स्थानवाचक, स्थानवाचक क्रिया विशेषण है। आपकी पुस्तक वहां पड़ी है, मेरी पुस्तक कहां पड़ी है, तो वहां पड़ी है। तो मतलब ये शब्द आराम से पहचान में आ रहा है आपके। इधर उधर मत फेंको, इधर उधर दिखते ही समझ लो, ठीक है। पीछे हटो और मुझे जाने दो, पीछे आ गया। तुम भीतर जाओ तथा सोफे पर बैठ जाओ, भीतर, मतलब ये कुछ वर्ड है। अव्यय के अंदर कोई इलाज नहीं है, प्रैक्टिस करना है मेरे साथ, लेकिन मैं हंड्रेड परसेंट कंटेंट दे रहा हूं आपको, इसको याद करना है फुल एक एक चीज। मतलब ऐसा मान लो कि हिंदी व्याकरण के पांच टॉपिक जितना अकेला टॉपिक है याद करने में, ठीक है, शाबाश। अब मैं अगला लेता हूं नंबर दो, कालवाचक। कालवाचक या समयवाचक क्रिया विशेषण। कालवाचक या समय, एक ही बात है, काल का मतलब भी टाइम ही होता है, समय का मतलब भी टाइम ही होता है। तो कालवाचक या समयवाचक क्रिया विशेषण, इसमें क्या करना है साहब, कब लगा के प्रश्न करो। समय का मतलब कि वो कब गया, मतलब कब लगा के प्रश्न करो तो आपका आंसर आ जाएगा। फिर भी लगभग लगभग तो कब से जवाब इसका आ जाता है, लगभग तो कब से जवाब आ जाएगा, लेकिन को खूब सारे वर्ड आपको याद रखना है जिनकी प्रैक्टिस करनी है कि अब, जब, कब, कभी अभी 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 गया है, फिर आज, कल, परसों, <clears throat> तुरंत, जल्दी, शीघ्र, पहले, पीछे, बाद में, ये तो समय सूचक शब्द हो गए। वैसे आजकल, सदा या सदैव की बात है, हमेशा, निरंतर, लगातार, दिन भर, रात भर, अब भी, ये भी वर्ड हो गए। बार बार, बारंबार, कई बार, हर बार, घड़ी घड़ी, अक्सर, बहुधा, प्रतिदिन, हर रोज, हर बार, मतलब ये कुछ वर्ड है लिखे हैं मैंने ताकि आपको इसकी झलक मिल जाए। भाई इतने एग्जाम्पल तो ले नहीं सकते, इतने एग्जाम्पल लेंगे तो फिर सौ सौ एग्जाम्पल हो जाएंगे, क्लास हो जाएगी छह घंटे की। इसलिए मैंने कुछ वर्ड दे दिए कि इन शब्दों से अगर सेंटेंस आ जाए ना तो आप पहचान लेना कि हाँ ये सब समय सूचक शब्द है। ये सब समय सूचक शब्दों का मैं एक आइडिया दे रहा हूं आपको, इससे आपको अंदाजा हो जाएगा तो आप आराम से उनको पहचान पाओगे। ये रीट में भी आ रहा है, ये हर एग्जाम में आ रहा है, ठीक है ना, ध्यान रखना, हर एग्जाम में आ रहा है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये कालवाचक या समयवाचक क्रिया विशेषण है, ठीक है। दूसरा पार्ट है क्रिया विशेषण का, एग्जाम्पल लेते हैं। एग्जाम्पल देखो, वह अभी अभी, देखो वह अभी अभी यहां पहुंचा है, तो पूछ एग्जाम में यहां वैसे तो पूछ सकते हो कब लगा के, है ना, कि वह कब पहुंचा, तो अभी अभी पहुंचा है, ठीक है। लेकिन वैसे आप अगर प्रैक्टिस कर लोगे तो अभी भी देख के टिक कर दोगे। मैं रात भर सो नहीं पाया, ये एक्चुअल में पहले एक बार इसको समझो, फिर लेंगे टॉपिक का टेस्ट, फिर नस नस चेक हो जाएगी। नेहा सदैव मुस्कुराती रहती है, तो सदैव सदैव आ गया। मुझे शीघ्र पहुंचना है, ये भी टाइम को इंडिकेट करता है, है ना। लेकिन अब क्वेश्चन पूछो मुझे कब पहुंचना है, तो मुझे शीघ्र पहुंचना, उतना मतलब ऑथेंटिक आंसर नहीं आता, इसलिए कुछ शब्द याद कर लो, बढ़िया हो जाएगा। रमेश तुरंत आ गया, ठीक है, समय सूचक शब्द है। तो ये सब वर्ड वो हैं जिनको देखते ही आपका आंसर आ रहा है। ये सब आप देखो, ये वर्ड याद कर लेना, ठीक है। प्रैक्टिस बहुत जरूरी है, कंटेंट मैं दे दूंगा, प्रैक्टिस आपको करनी है, लगभग एक दिन पूरा लगेगा आपको इसको पढ़ने में। टॉपिक बहुत बड़ा है, बहुत शानदार है। परिमाणवाचक या सीमावाचक क्रिया विशेषण, इसमें कितना लगा के प्रश्न करना है आपको, कि जैसे बहुत, अधिक, कहते ना कि कितना, मतलब ये सब परिमाण को दिखाने वाले वर्ड है। बड़ा, खूब, पूर्णतः, अति, बिल्कुल, सर्वथा, अत्यंत, थोड़ा, कम, जरा, कुछ, किंचित, टूक, ये ऐसे वर्ड तुरंत देखते ही आंसर आएंगे आपके। जब मैं एक टेस्ट लूंगा तब मजा आएगा देखना। केवल, सिर्फ, बस, काफी है, ठीक है, यथेष्ट आदि। से अधिक, अच्छा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, से अधिक, से कम, इतना, जितना, उतना, कितना, बढ़कर, ये सब आ जाएगा, ठीक है। थोड़ा थोड़ा, बारी बारी से, क्रम क्रम से, एक एक करके, ये वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड है। यहां से तिल तिल, ये वर्ड सीधे सीधे पूछे गए हैं। अब ये अपन क्या है कि हर चीज में कितना कितना, थोड़ा थोड़ा, कितना तो थोड़ा थोड़ा, मतलब वैसे लगभग आंसर आ जाता है कितना से, कितना प्रश्न करने से आंसर आ जाता है। लेकिन क्या है, कुछ वर्ड याद कर लो, वर्ड याद भी नहीं करना, आंखों के सामने से प्रैक्टिस करा लो तो वेरी इजी है। ये वर्ड आपको देख लेना है, ठीक है। नंबर कुछ एग्जाम्पल लेता हूं इसके कि किरण जरा सा खाती है, जरा सा, जरा सा का मतलब थोड़ा सा, बात तो एक ही है, परिमाणवाचक है। महेश बहुत सोता है, ठीक है, ये भी परिमाण बता रहे, बहुत वर्ड आ गया। पहलवान शाम को दूध ज्यादा पीता है, ज्यादा करना भाई इसको, ज्यादा पीता है, ठीक है। इतना पढ़ना ठीक नहीं है, इतना उतना आ गया, इतना पढ़ना ठीक नहीं है। अधिक खाओगे तो बीमार पड़ जाओगे, जितना चाहो उतना धन ले जाओ, जितना उतना आ गया। मतलब आराम से वर्ड देखते ही आंसर आ जाता है, प्रैक्टिस करने की जरूरत है। वैसे भी आप इसमें प्रश्न लगा सकते हो कितना, तो कितना सा भी काफी काफी आंसर आता है, लेकिन खूब सारे वर्ड ऐसे हैं जिनके आंसर करने से आंसर नहीं आते, इसलिए ये अव्यय टॉपिक ऐसा ही है, इसको अलग से पढ़ा जाए, हर कोई अलग से पढ़ता है इसको ढंग से। अब ये सबसे इंपॉर्टेंट लगाओ इसको, इसको लगाओ वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट। रीतिवाचक क्रिया विशेषण बहुत बार बहुत बार पूछा गया है, पूछा जाएगा, पूछा जाता रहेगा, ठीक है, और पूछा जा चुका भी है। तो रीतिवाचक क्रिया विशेषण मतलब रीति का, सेंटेंस में रीति का पता चलता है, रीति, ठीक है। जैसे कि कुछ वर्ड लिख देता हूं वैसे तो, वैसे तो रीति का पता चल जाएगा जिसके अपन पहचान कर लेते हैं कि कैसे कैसे से आंसर आता है, लेकिन फिर भी ऐसे खूब सारे वर्ड है, सबसे इंपॉर्टेंट है ये, ऐसे खूब सारे वर्ड मेरे पास कलेक्शन करा हुआ था, लिख दिया मैंने कि यहां से सेंटेंस आते हैं। अभी जब सेंटेंस में होता समझ में आएगा, ऐसे, वैसे, जैसे, कैसे, तैसे, अचानक, धीरे, जल्दी, मटक मटक कर, ध्यानपूर्वक, यथा, अकस्मात, तथा, स्वतः, परस्पर, फटाफट, एकाएक, यथास्थिति, अवश्य, सही, सचमुच, निसंदेह, बेशक, जरूर, निश्चित, वस्तुतः, दरअसल, ऐसे शायद, कदाचित, यथासंभव, संभवतः, प्राय, हाँ जी ठीक है। अब देखो ये वर्ड ऐसे तुरंत देख लो, हाँ जी ठीक है, सच है, हाँ जी, जी हाँ, मतलब ये सब वो वर्ड है, तुरंत देख तो रीति, रीतिवाचक है। अब कभी आता है कि न, न, ना, नहीं, मत, ये मत कर, है ना, तो बात मान रहे हैं ना, मतलब न या ना दोनों वर्ड सही है, नहीं मत ये भी वही है। फिर वैसे ही तो, ही, भी, ये सब वर्ड वो होते हैं जो अपन बेसिक लगाते हैं, उसमें मात्र, भर, सत तक, ये बेसिकली निपात के वर्ड है। तो निपात वाले सारे वर्ड, हालांकि पढ़ूंगा मैं आगे निपात ही बताऊंगा आपको, निपात वाले वर्ड भी इसी में भरे जाते हैं रीतिवाचक में। अभी निपात पढ़ेंगे आगे, अभी पढ़ेंगे निपात आज के सेशन में, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसलिए, क्योंकि, अतः, अतएव, काहे को, ये सब वर्ड हैं बेसिकली जिसको आपको देखना चाहिए। यहां से भी ये सब वर्ड भी रीतिवाचक क्रिया विशेषण को इंडिकेट करते हैं। अरे इतनी मेहनत की है, कहीं नहीं मिलेगा, ढूंढोगे तो टॉपिक इतना इंपॉर्टेंट नहीं मिलेगा। पांच मिनट में राजी केयर बस निकल गए, उन्हें पता है कि आएगा तो आ जाएगा, अपने क्या अपने राजी रखना, अपने खुश रखना, व्यू कमाना है। लेकिन मैं ऐसा नहीं करता, मैं पढ़ाऊंगा पूरा और पूरी हकीकत से रूबरू कराऊंगा। टॉपिक है ही ऐसा, ढंग से पढ़ना। जैसे कि हालांकि लगभग कैसे करने से प्रश्न आ जाएगा, तो देखते हैं अपन कुछ एग्जाम्पल लेके। तो देखो आओ इधर, एग्जाम्पल हाँ इसी के ही है। देखो कि मोर धीरे धीरे नाच रहा है, हालांकि प्रश्न करने से आंसर आ रहा है, कैसे जब करोगे कि मोर कैसे नाच रहा है, कि धीरे धीरे नाच रहा है। अपना काम सदैव ध्यानपूर्वक करो, कैसे करो, ध्यानपूर्वक करो। मॉडल, मॉडल जो होती है ना, देखा होगा मटक मटक के चलती है ना, या फिर लोग बॉयज भी हो सकते हैं, वही मटक मटक के चलते हैं। तो मॉडल पर आए मटक मटक कर चलते हैं। महेश धीरे बोलता है, अंकिता जोर से पढ़ती है, ठीक है, मतलब कैसे पढ़ती है, जोर से पढ़ती है। महेश कैसे बोलता है, धीरे बोल, लगभग कैसे से मामला बैठ रहा है। लेकिन फिर भी कुछ वर्ड जो मैंने लिखे ना, उन वर्ड को अगर एक बार नजर से निकालो, हालांकि उतने एग्जाम्पल में लिए नहीं है, है ना, इन इन सब के एग्जाम्पल लिए नहीं, जैसे ये सब वर्ड है जितने भी, हाँ जी हाँ ये मैंने एग्जाम्पल, ये टॉपिक का जब टेस्ट लूंगा ना तब ले लूंगा, इसलिए इन टॉपिक को देखना बहुत जरूरी है। अब है सबसे, मतलब पहला अपना कंप्लीट हो गया है। अभी अपन ने क्या पढ़ा, अव्यय के अंदर सिर्फ एक पढ़ा है, कौन सा, क्रिया विशेषण अव्यय, और उस क्रिया विशेषण के चार प्रकार पढ़े हैं, ठीक है। अब नंबर दो लगाओ, संबंध बोधक अव्यय। समझ आ गई ना, मतलब मैं कहना चाह रहा हूं कि अभी तक अपने ये पढ़ा है सिर्फ, कौन सा पढ़ा है, जो अपना फर्स्ट ही फर्स्ट था ना, ये ये कंप्लीट किया अभी तक, कौन सा, ये वाला क्रिया विशेषण के चारों प्रकार पढ़ ली, ये पढ़ लिया, डन। अब अपन लेने जा रहे हैं संबंध बोधक, नंबर दो लगाओ, संबंध बोधक अव्यय, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है संबंध बोधक। देखो संबंध बोधक क्या होता है कि जो संज्ञा या सर्वनाम के साथ क्रिया के संबंध को प्रकट करें, संज्ञा या सर्वनाम के साथ क्रिया के संबंध को प्रकट करे, वो संबंध बोधक होता है। लेकिन संबंध बोधक से सीधे सीधे क्वेश्चन आते हैं, डायरेक्ट। खुशी के मारे, भूख के मारे, ये जब भी शब्द दिख जाए तुरंत आंसर लगाना, ये तो संबंध बोधक है। ये खूब सारे वर्ड ऐसे हैं, ठीक है। खुशी के मारे, भूख के मारे, धन के बिना, रोटी के बिना, घर के बिना, वो किसी के बिना, डॉट डॉट का मतलब है वो किसी के बिना हो सकता है। मैंने धन के बिना लिखा है। पूजा से पहले, पुत्रों समेत, सहेलियों सहित, मतलब ऐसे वर्ड पूरा ग्रुप में, किनारे तक, वापस बिना तो खैर आ गया, वो तो खैर एक ही बात है, मैंने ये लिखना चाहता, ये तो बिना तो खैर आ जाएगा। के बदले, के वास्ते, के अंदर, अंदर से पहले लगभग के अंदर आता है, के अंदर, एग्जाम्पल लूंगा, सिर्फ अंदर नहीं है, वो के अंदर है, के अंदर, ऐसा, जैसे, उसके तुल्य, समतुल्य, ये सब वर्ड आ जाते हैं। ऊपर बाहर, अब ये ऊपर बाहर आपने देखा होगा क्रिया विशेषण में भी था और इसमें भी ये, बस यही यही समझना है अपन को कि क्रिया विशेषण और संबंध बोधक में क्या फर्क है, क्योंकि ये वर्ड अपन पहले पढ़ चुके हैं ना, बस इसीलिए मैंने कहा था कि नजरें गड़ोई रखना। तो अभी मैं आपको अंतर भी सिखाऊंगा कि संबंध बोधक अव्यय में और क्रिया विशेषण अव्यय में क्या अंतर है, बिल्कुल लेंगे अपन, क्योंकि सेम टू सेम वर्ड आ रहे हैं, फिर पहचाने कैसे, बिल्कुल इंपॉर्टेंट, इसलिए तो कह रहा हूं मुश्किल है, ध्यान से।
ऊपर, बाहर, भीतर, यहां, पास, आगे, पीछे, निकट, सामने, ये सब क्रिया विशेषण से ही लिए गए वर्ड है। मैंने आगे लिख भी दिया है, ये अपने रिवाइज होंगे अभी। लेकिन ये वर्ड जैसे आजीवन, आजन्म, जीवन पर्यंत जो अपन पढ़ते हैं ना अव्ययभाव समास वाले शब्द, ये वही है। तो इन शब्दों में तुरंत आपको संबंध बोधक पढ़ना है। की ओर, के सामने, घर के सामने, उसकी ओर, ऐसे ने। अब यहां से देखो, ये जो है, ये जो वर्ड लिखे हैं मैंने बहुत शानदार, ये आपको याद आ रही है क्या? कर्ता ने कर्ण को, कर्ण सॉरी कर्म को कर्ण से, संप्रदान के लिए, फिर के द्वारा, है ना, अपादान से अलग वगैरह, है ना, और के अलावा ये सब में, पर और हेतु बाबत, ये सब वर्ड है कर्ता कारक वाले। जो कर्ता कारक, सॉरी वो कारक चिन्ह है, ये ये क्या है? ये एक तरीके से कारक चिन्ह है। तो कारक चिन्ह की जो विभक्तियां हैं जिसको अपन पहचान करते हैं कारक चिन्ह, वो कारक चिन्ह वाले भी सीधे सीधे संबंध बोधक अव्यय में आएंगे, ये भी ध्यान रखना, ठीक है। तो इनको आपको प्रैक्टिस करनी है बार बार शब्दों की, तो आपको आराम से समझ में आ जाएगा। कुछ मैंने एग्जाम्पल काफी सारे लिए हैं। तो संबंध बोधक में देख लो, घर, मेरे घर के सामने उद्यान है। संबंध बोधक में ध्यान रखना, संबंध बोधक के अंदर बेसिकली डेफिनेशन देखो कि संज्ञा या सर्वनाम के साथ में क्रिया के संबंध को बताया जाता है। जैसे कि मेरे घर के सामने उद्यान है, मेरे घर के सामने क्या है, ऐसा मान लो घर में और उद्यान में आपस में संबंध बताया जा रहा है, ठीक है। वैसे ही मेरे लिए दूध लाओ, मतलब मेरे लिए दूध का आपस में संबंध हो गया। वैसे भी मैंने कहा था ना के लिए, है ना, के वास्ते ही है, वैसे भी आप पहचान लोगे के लिए है। वह पढ़ने हेतु है, हेतु तो मैंने आपको लिख दिया होगा यहाँ पर हेतु शायद, है ना, ये देखो हेतु बाबत, बिल्कुल सही है, तो हेतु हो गया। किसान बादलों की ओर, की ओर देखना पड़ेगा, की ओर वर्ड अपन को याद है, तो किसान बादलों की ओर देख रहे हैं भाई, किसान और किसकी तरफ देखे, सरकार की तरफ देखने को मिलेगा नहीं भाई, किसी भी किसान को सरकार की तरफ से कोई मदद नहीं है। आप देख सकते हो किसानों की हालत क्या है, सारी सरकारें आ गई, वादे करके चली गई, लेकिन किसी ने भी किसान की तरफ आज तक नहीं सोचा, तुरंत रेटें डाउन हो जाएगी। अब किसान की फसल की रेट मैं कहता हूं हमेशा बढ़ते रहनी चाहिए, हर चीज महंगाई बढ़ती है, लेकिन किसान की फसलें वही वैसी चल रही है, तो इसलिए किसान बेचारे सिर्फ बादलों की तरफ देखेंगे, किसान बादलों की ओर देख रहा है। मेरे पीछे रोहित बैठता है तो मेरे रोहित के बीच में संबंध हो गया। विद्या के बिना मनुष्य पशु, आपस में विद्याकार पशुता के बीच में संबंध हो गया, ठीक है। खुशी के मारे, ये मैंने आपको दिखा भी दिया था, के बिना है, के बिना जब भी आ जाए तो पहचान हो जाएगी। खुशी के मारे, हंसी के मारे उसका गला भर गया।
कंप्यूटर के अंदर, मैंने कहा था सिर्फ अकेला अंदर नहीं आता, के अंदर आता है, जुड़ा हुआ आता है वैसे एक साथ, के अंदर, के अंदर वायरस आते रहते हैं। ये कुछ एग्जाम्पल है जो संबंध बोधक के हैं। ये एग्जाम्पल किसके हैं? संबंध बोधक के। अब मैं आपको फर्क बताता हूं, संबंध बोधक में और क्रिया विशेषण में अंतर क्या है। यह बड़ा मुद्दा है क्योंकि खूब सारे वर्ड जो हैं वो क्रिया विशेषण में भी है, इसलिए हेडिंग लगाओ संबंध बोधक अव्यय और क्रिया विशेषण अव्यय में अंतर, डिफरेंस बिटवीन, इन दोनों के बीच में क्या क्या डिफरेंस है। तो देखो पहले मैंने मोटा मोटी डेफिनेशन वापस रिकॉल करवाई आपको। संबंध बोधक क्या होते हैं, इसमें बेसिकली दो संज्ञाओं या दो सर्वनामों को आपस में परस्पर जोड़ता है, ये संबंध आपस में आपस में जोड़ता है, ये संबंध करता है कि मेरे लिए ये करो और उसके लिए, मतलब आपस में संबंधों को जोड़ता है। और इसका प्रयोग संज्ञा सर्वनाम शब्दों के बाद होता है। जैसे कि यहां पर हम देखा होगा कि मेरे ये सर्वनाम के बाद में शब्द हो रहा है, आपस में दोनों का संबंध तो है लेकिन ये मेरे सर्वनाम शब्द है, इसके बाद में प्रयोग होता है। डन, यस, यही मैं कह रहा हूं, बिल्कुल डन है। तो बाद में प्रयोग होता है, बिल्कुल सही है। क्रिया विशेषण जो क्रिया की विशेषता बताते हैं वो क्रिया विशेषण होता है, और इनका प्रयोग क्रिया से पहले होता है। यह बड़ी पहचान तो उनकी ये है। जैसे आपको अब ध्यान रखना, पहले ये एग्जाम्पल मत देखो, पहले आप ये एग्जाम्पल देखो, मैंने तीन और लिखे हैं, ध्यान से समझना। जैसे इधर मैंने क्रिया विशेषण एग्जाम्पल लिखे हैं और इधर मैंने संबंध बोधक के एग्जाम्पल लिखे हैं। ध्यान से सुनना एक एक सेकंड। मैंने कहा कि अचानक सामने से बस आ गई, इसका मतलब क्या है? एक ही बात है, सामने से बस आ गई। ये अचानक रख लिखना, ये सब माहौल बनाने की बातें हैं। सिंपल सेंटेंस है, सामने से बस आ गई, इसमें कोई संबंध नहीं है, बस सामने से बस आ गई। किसके संबंध? कोई संबंध नहीं, बस बस आई है, सिर्फ बस आई है। लेकिन ये ऐसा होता कि पार्क के सामने अस्पताल है, पार्क के सामने अस्पताल है, तो पार्क के अस्पताल के बीच में संबंध बताया जा रहा है। समझ पा रहे हो ना? वैसे ही देखो कि जरा ऊपर तो देखो, तो जरा देखो चाहे कुछ भी देखो, ऊपर देखने की बात करें, ऊपर देखो बस, दैट्स इट, ऊपर देखो, संबंध नहीं, ऊपर देखो बस, ठीक है। लेकिन छत के ऊपर मोर नाच रहा है, तो छत में और मोर में संबंध बताया जा रहा है। और बे-, बेसिकली एक बड़ी पहचान बताऊंगी आपको मैं, ट्रिक है वो, मतलब जैसे कोई भी शब्द है सामने, तो सामने वर्ड तो वैसे क्रिया विशेषण का भी है, तो ये संबंध बोधक का भी है, क्रिया विशेषण का भी है, लेकिन ध्यान रखना जो है के सामने आएगा, के सामने, के ऊपर, के बाहर, के अंदर, मतलब के जुड़ा रहेगा साथ में। ये बड़ी गजब की ट्रिक है, लगभग से काम हो जाएगा इससे, देखो लगभग से काम हो जाएगा, लेकिन फिर भी मैं प्रैक्टिस कराऊंगा, चिंता नहीं करें आप। लेकिन इसलिए मैं कह रहा हूं नस नस चेक करनी है, टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, समझने के लिए दिमाग चाहिए इसमें, कहता हूं नकल में भी अकल चाहिए, वैसे ऐसे टॉपिक समझने के लिए दिमाग पूरा चाहिए, वरना समझ में नहीं आएगा। हाँ ये भी है, राजी करने की आदत नहीं है इसलिए। आप देखो बाहर मत जाना धूप है, बात एक ही है, कोई समझ नहीं, बाहर मत जाना धूप है, ज्ञान दे रहा है बाहर वर्ड, लेकिन कुटिया के बाहर छायादार वृक्ष है, मतलब कुटिया के वृक्ष के बीच में संबंध बताया जा रहा है। तो ये चीजें समझनी है आपको, ठीक है। अब मैंने वापस पीछे चलता हूं दोनों एग्जाम्पल में भी, ये देखो कि खुशी अंदर सो रही है है ना। तो क्वेश्चन भी करो में अगर खुशी कहां सो रही है तो जवाब आया खुशी अंदर सो रही है, मतलब इसमें क्रिया विशेषण है। अगर यह सेंटेंस आता है खुशी अंदर सो रही है तो इसमें क्रिया के होने का स्थान का पता चल रहा है, कहां हमारा प्रश्न लगाने से और कहां प्रश्न पर लगाते हैं स्थानवाचक में, क्रिया विशेषण में, बिल्कुल। तो जवाब आ गया खुशी अंदर सो रही है, लेकिन घर के अंदर लड़का बैठा है। ध्यान से सुनना, घर के अंदर बात वही है। वैसे तो के से पहचान लोगे आप कि के अंदर अकेला नहीं है, के अंदर जुड़ा हुआ है। अंदर के साथ में क्या जुड़ा हुआ है, के जुड़ा हुआ है। यहां पर सिर्फ अंदर है, यहां पर के अंदर है। ट्रिक तो काम कर जाएगी, फिर भी देख लो कि घर के अंदर लड़का बैठा है, तो यहां पर जो अंदर है उस अंदर का संबंध संज्ञा पद से है, क्रिया पद से नहीं है, इसलिए संबंध बोधक कि घर के अंदर लड़का बैठा, इसमें कोई आपस में संबंध नहीं है। भाई घर के अंदर लड़का बैठा है, ठीक, कोई दिक्कत नहीं, घर के अंदर बैठा है। लेकिन यहां खुशी अंदर सो रही है, समझना मेरी बात, खुशी अंदर सो रही है, यहां पर कोई मतलब कि आपके संबंध नहीं है कि खुशी अंदर सो रही दैट्स इट. लेकिन यहां क्या है, घर के अंदर लड़का बैठा है, ठीक है, मतलब घर का लड़के का अंदर होना आपस में संबंध को इंडिकेट कर रहा है, आपस में संबंध को इंडिकेट कर रहा है, इसलिए यहां पर क्या है, संबंध बोधक है। वैसे ही मनीषा कैसे गाती है, तो मनीषा मधुर गाती है, क्रिया विशेषण है बिल्कुल, लेकिन ये है कि मनीषा रिया से मधुर गाती है, यहां पर रिया के साथ में संबंध बता दिया अपन ने। ये सेंटेंस है, इन पर विशेष फोकस रखना, सेंटेंस यहीं से आएगा, ध्यान कर लेना, डीपली ध्यान देना, इस वीडियो को चाहे पांच बार देख लेना, नोट्स प्रॉपर बनाना, सबका कारण मैंने साइड में रीजन सबका लिख रखा है। फिर टॉपिक वाइज जब टेस्ट लूंगा तब और आंखें खुल जाएगी पूरी तब, लेकिन अभी फिलहाल कोशिश करना पूरा हंड्रेड परसेंट समझ में आए। वैसे ये टॉपिक एक बार में समझ में आने वाला नहीं है, इसको कम से कम दो बार तो देखना ही पड़ेगा। अब अगला देखो, ये करे अपन कर लिया। अब नंबर तीन लगाओ समुच्चय बोधक। और अब मेरी बात सुनना, नंबर तीन क्या है, समुच्चय बोधक बोल दो, चाहे योजक बोल दो, चाहे संयोजक बोल दो, लिख दिया मैं तीनों, समुच्चय बोधक, संयोजक और योजक, बिल्कुल। इनका मतलब है आपस में वाक्यों को, वाक्यांशों को, शब्दों को आपस में जोड़ना। इंग्लिश में अपन नहीं पढ़ते क्या कंजक्शन, याद है ना, कंजक्शन पढ़ाता हूं मैं आपको, कंजक्शन इफ है ना, वेदर या फिर बट, ये सब जो जो, जो किसी दो सेंटेंस को आपस में जोड़ने का काम करे बेसिकली, मोटा मोटी तो। तो पहले मेरी बात सुनना, मोटा मोटी तो समुच्चय बोधक वही होता है जो दो वाक्यों को आपस में जोड़ने का काम करे। और जोड़ने वाले शब्द कौन से होते हैं, राम और श्याम, वह और मैं, जैसे किंतु परंतु, वो करेगा किंतु मैं नहीं करूंगा, वो जाएगा लेकिन, मतलब ऐसा ये वर्ड होते हैं आपस में सेंटेंस जोड़ने वाले। लेकिन इसमें क्या है, जिसमें एग्जाम्पल लिया कि राम आया और श्याम चला गया, दोनों सेंटेंस आपस में जुड़े हुए हैं। राम आया भी अपने आप में सेंटेंस पूरा है और श्याम चला गया वो भी अपने आप में सेंटेंस पूरा है, वाक्य पूरा है, लेकिन आपस में जोड़ने का काम किसने किया, और। तो और क्या है, और समुच्चयबोधक है। और यह भी पूछा गया है, वाक्य लिखा हुआ आएगा, सुनना, मैं जब टेस्ट लूंगा तब पता चलेगा, सेंटेंस लिखा हुआ आएगा, फिर पूछा जाएगा कि इस वाक्य में कौन सा शब्द जो है वो समुच्चयबोधक है, तो आपको बताना है कि और समुच्चयबोधक है, जो जोड़ने का काम करे, जो योजक का काम करे, ठीक है, ये ध्यान रखना। फिर भी मैं यहां तक भी समझा सकता हूं, वैसे मोटा मोटी तो इसमें कवर हो जाएगा 90% तो, लेकिन इसके भी दो प्रकार है, ठीक है, क्योंकि अपन लेना चाहते हैं फुल टॉप लेवल, तो आप इसी में आगे फिर हेडिंग लगाना, इसके भी क्या है, दो प्रकार है, देर आर टू टाइप्स। कौन कौन से दो प्रकार हैं वो भी अपन को देखना है। पहला समानाधिकरण समुच्चयबोधक, और दूसरा भी लिख दिया मैंने, पहले इसको समझ लो। समानाधिकरण क्या होता है, जो समान समान को आपस में जोड़े, जो सिमिलर सिमिलर वर्ड जो होते हैं ना उनको आपस में जोड़े। और इस समानाधिकरण को, हालांकि इतना डीप पूछा कम ही जाता है थानेदार के पेपर में और आरएस के पेपर में पूछा जाता है, लेकिन मैं चाहता हूं कि अपन को तैयारी पूरी करनी है, इतने से भी काम हो जाएगा वैसे तो, लेकिन ये भी चाहते हैं अपन पूरा करेंगे। आपको क्या करना है कि समानाधिकरण समुच्चयबोधक, वैसे तो आपको पता चल जाएगा, लेकिन कुछ वर्ड याद कर लो। क्या कि जैसे मैंने थोड़ी डेफिनेशन में लिखी है, यहाँ पर डेफिनेशन में देख लो एक बार, कि जो समान घटकों जैसे कि शब्दों, वाक्यों या वाक्यांशों की बात है, इनको मिलाते हैं, समान समान को, समान को इक्वल वालों को, उनको मिलाने के लिए भी कुछ वर्ड है, जैसे कि आपको सेंटेंस में और दिख जाए, और तथा स्वयं, या अथवा, परंतु किंतु लेकिन मगर बल्कि फिर भी, नहीं तो अन्यथा फलतः इसलिए परिणाम स्वरूप, ये कुछ वर्ड है जो आपको आराम से पहचान करा देंगे कि ये तो समानाधिकरण समुच्चयबोधक है। जैसे कि मैं मर जाऊंगा परंतु ये पाप कभी नहीं करूंगा, मतलब परंतु आ गया तो योजक कौन है, परंतु, आपस में दोनों सेंटेंस को जोड़ने का काम कर रहा है, तो परंतु है तो समानाधिकरण है। वैसे तो समुच्चयबोधक ही पूछा गया है, इसका प्रकार कम ही पूछता है, लेकिन अपन चाहते हैं कि ये भी पढ़ लो। जैसे कि राम घर गया और, और शाम बाजार गया, ठीक है, ये आपस में और तो खैर वैसे आप पहचान लोगे, ठीक है, ये समझ में आ गया आपके, और तथा स्वयं जो भी वर्ड है। दूसरा है वैधिकरण। ये वैधिकरण समुच्चयबोधक क्या होता है, इसके सीधे सीधे वर्ड है, क्योंकि मतलब ये कारण बोधक है, कारण रीजन पूछता है, क्यों, क्यों किया इसको, ये ये क्या हो गया, तो क्योंकि, चूंकि, इसलिए, अर्थात, यानी, ताकि, चूंकि रिपीट हो गया, इस कारण, जब तक, यदि तो, जो तो, चाहे, परंतु, तथापि, यथापि, मतलब ऐसे वर्ड आपस में लिंक हुए, आपस में वर्ड आते हैं कि मैं नहीं जाऊंगा जब तक घंटी नहीं बजती, मैं नहीं जाऊंगा जब तक घंटी नहीं बजती। प्रातःकाल यानी सुबह सुबह घूमने जाया करो, ताकि, ताकि स्वास्थ्य ठीक रहे, मतलब ये कुछ वर्ड है, मैंने डेफिनेशन में लिखी है कि इसमें एक वाक्य तो अपने आप में पूर्ण होता है परंतु दूसरा उस पर आश्रित होता है। जैसे कि प्रातःकाल घूमने जाया करो, वैसे तो सेंटेंस अपने आप में पूर्ण है कि प्रातःकाल घूमने जाया करो, ठीक है, ताकि स्वास्थ्य ठीक रहे, मतलब ये इसके ऊपर डिपेंड है एक दूसरे के ऊपर, अगर घूमने जाओगे तो स्वास्थ्य ठीक रहेगा, समझ में आ गई। वैसे ही मैं नहीं जाऊंगा, वैसे सेंटेंस पूरा है, लेकिन कब तक नहीं जाएगा भाई, जब तक घंटी नहीं बजती, मतलब आपस में एक दूसरे पर आश्रित है, ठीक है। तो यह भी ध्यान रखना, एग्जाम में पूछा गया है कि वो कौन सा है जो एक दूसरे को आश्रित बता रहा है, ठीक है, शाबाश, हाँ बिल्कुल वेरी गुड। मनीषा बिश्नोई क्या कह रहे हो, सिर्फ पढ़ाई में ध्यान देनी, किसी भी तरह की बात नहीं करनी है, इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है हिंदी व्याकरण का। तो वैदिकरण अपना हो गया है, वैदिकरण के एग्जाम्पल भी ले लिए हैं। अब बच गया चौथा, ये सबसे इजी है, ये अपना चौथा है विस्मयादिबोधक, है ना, जिसको अपन इंग्लिश के अंदर बोलते हैं एक्सक्लेमेटरी। क्या बोलते हैं? एक्सक्लेमेटरी बोलते हैं ना इंग्लिश में, वही। वैसे तो इसमें क्या है कि साइन से ही पहचान हो जाती है, साइन से ही पहचान हो जाती है विस्मयादिबोधक। विस्मयादिबोधक एक्सक्लेमेटरी, ये तो यूं ही समझ में आ जाएगा कि जैसे इसमें आपको वर्ड दिख जाएंगे हर्ष, हर्ष का मतलब खुशी वाले, प्रशंसा, क्रोध वाले, भय वाले, चेतावनी वाले, तिरस्कार या घृणा, जैसे कि छी छी उफ धिक्कार है तुझ पर, ये वर्ड। इच्छा वाले, जैसे कि काश ऐसा हो जाए, हाय ये क्या हो गया, मतलब ऐसा ना, इच्छा वाले। विस्मय आश्चर्य वाले, शोक वाले, संबोधन वाले, संबोधन का मतलब हे सुनते हो, अजी आ रहे हो, अरे सुनो, ये वर्ड संबोधन के ही तो होते हैं, अपन किसी को बुलाते हैं, ये वर्ड वाले सब आ जाएं। अनुमोदन का मतलब अच्छा, हाँ हाँ ठीक है, ओके ओके ठीक है, जी जी, ये हो गया। किसी को आशीर्वाद दे रहे हो कि जीते रहो, खुश रहो, शाबाश बेटे, दीर्घायु हो, लंबी उम्र हो, है ना, दो दो ना हो, पूतो फलो, ये सब इसमें आ जाएंगे। किसमें आ जाएंगे? आपके आशीर्वाद में आ जाएंगे। तो ये जितने भी वर्ड आ जाते हैं, वर्ड मैंने हालांकि पूरे नहीं लिखे, आपको अंदाजा लगा लेना है, खुशी वाले, प्रशंसा वाले, ये सब विस्मयादिबोधक है। वैसे भी विस्मयादिबोधक का तो एक ही सबसे बड़ी ट्रिक है कि ये विस्मयादिबोधक का आपको चिन्ह दिख जाएगा बस। वैसे भी इसमें तो ट्रिक गजब की बैठ जाती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। वाह कितना भव्य चित्र है, क्या शानदार चित्र है, क्या शानदार पेंटिंग की गई है, अरे ये कैसे संभव हो पाया? तो फिर आंसर क्या आया, MV Classes है ना, इसलिए संभव हो पाया, है ना, ये वाली चीज है। वाह कैसी हिट लगाई है ना, हिट पे हिट, समझ पा रहे हो, जैसे मूवी हिट हो जाती है, कभी कभी हंड्रेड की सेंचुरी मार दी, हिट पे हिट मारी, ठीक है, हैट्रिक जो भी कुछ भी कह लो, वाह कैसी हिट लगाई है, ठीक है। सावधान, क्योंकि मैंने कहा था ना चेतावनी वाले भी इसके अंदर है, सावधान पीछे बस आ रही है, ठीक है। छी धिक्कार है तुझ पर, ठीक है ना, बिल्कुल पढ़ाई करता नहीं है, ऐसे काम करता है, छी धिक्कार है तुझ पर। तो मतलब ये वो वर्ड को एग्जाम्पल ये मैंने वैसे जरूरत भी नहीं है, आप वैसे ही पहचान लोगे।
तो ये अपना हो जाता है विस्मयादि बोधक, यानी कि अव्यय के चारों प्रकार कंप्लीट। लेकिन वीडियो अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, क्योंकि एक सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक अभी इसी में ही है, वो इसी में आता है, उसको भी पढ़ना बहुत जरूरी है, ठीक है। और उसका नाम है निपात। उसका नाम क्या है? निपात। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है निपात। हेडिंग लगाओ निपात। इसको वैसे पांचों प्रकार माना जाता है, वैसे एक्चुअली इसके चार प्रकार ही है, लेकिन निपात भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो अव्यय में आता है, ठीक है। निपात जो है वो अलग से भी टॉपिक है, निपात अलग से भी टॉपिक है, अलग से भी प्रश्न यहां से आते हैं निपात के, ठीक है। तो हेडिंग लगाओ निपात कि वाक्य में किसी शब्द या पद के बाद जो अव्यय लगकर एक विशेष बल या अवधारणा को व्यक्त करते हैं उन्हें निपात कहते हैं। मतलब अव्यय का ही पार्ट है निपात, ठीक है, बिल्कुल सही है। एक मैंने छोटा सा नोट लिखा है कि निपातों का अपना कोई अर्थ नहीं होता, ये बेचारे किसी के लगने के बाद में अर्थ वाले होते हैं। जैसे कि जीरो होता है मैथ्स में, जीरो का कोई मतलब नहीं रह जाता अकेले में, लेकिन जिसके आगे लग जाता है तो उसके तो मतलब कहते हैं ना पोबारा पच्चीस डायमंड बना देता है उसको, एक के जीरो लगते दस बन जाता है, एक के दो जीरो लगते सौ, हजार, लाख, करोड़ है ना, अरब। तो ध्यान रखें वैसा ही ये निपात है, खुद से कोई इनका अर्थ नहीं होता, वैसा अकेले क्या कर सकते हैं, अकेले चलना बाहर नहीं पड़ सकता, वैसे ही कुछ नहीं कर सकते, लेकिन किसी के लग के उसका अर्थ चेंज कर देते हैं। ये अर्थ चेंज नहीं करते, मतलब अर्थ में थोड़ी जान डाल देते हैं। बेसिकली ये समझना आपको क्या करना है कि ये निपात जो शब्द होते हैं ये किसी में भी लगने के बाद में उसमें थोड़ी जान डाल देते हैं, उसको और बलशाली बना देते हैं। यही बस इसकी परिभाषा है। जैसे कि मैं कुछ निपात वर्ड लिखा है ही, ही निपात वर्ड है, वर्ड है, शब्द है कि मोहन जयपुर ही जा रहा है और कहीं नहीं जा रहा। ध्यान रखना, मतलब मोहन जयपुर जा रहा है, हो सकता है आगे भी जाए, लेकिन अब अपने क्या कह दिया कि मोहन जयपुर ही जा रहा है, मतलब अन्य कहीं पर भी नहीं जा रहा, ध्यान रखें, ठीक है। विहान क्रिकेट ही खेलता है, मतलब सिर्फ क्रिकेट खेलता है, बाकी कोई गेम नहीं खेलता, पक्की जान डाल दी अपन उसमें सेंटेंस में, ठीक है। तो ही जैसे ही दिख गया तुरंत आंसर यस निपात। आपसे पूछेगा कि मोहन जयपुर ही जा रहा है, इस ये किसका उदाहरण है? निपात का। या फिर ये पूछेगा कि मोहन जयपुर ही जा रहा है, इसमें निपात शब्द कौन सा था? ही, ठीक है, ओके। नेहा भी जाएगी, मतलब नेहा भी जाएगी, ठीक है, स्पेसिफिक वर्ड है भी, मतलब ऐसा था कि नेहा जाएगी लेकिन नेहा भी जाएगी, इसका मतलब है कि कोई और भी जा रहा था, अब नेहा भी जाएगी साथ में, ठीक है, ओके। महिमा टेनिस भी खेलती, इसका मतलब यह है कि वो अन्य गेम भी खेलती होगी लेकिन टेनिस भी खेलती है, ठीक है ना। इसका मतलब यह हो गया एक गेम और भी खेलती है लेकिन उसके साथ में टेनिस भी खेलती है। ऐसे एक शब्द है तक, तक से क्या होगा कि तुम आया तो नहीं, कोई बात नहीं, फोन तक नहीं किया मेरे को, ठीक है, कि तूने फोन तक नहीं किया मेरे को, तक, और आप आए तक नहीं, ठीक है, कम से कम आके चले जाते, इतना इन्विटेशन दिया था हमने, इतना आपको मतलब कहते हैं ना प्रमुख स्वागत स्वागतकर्ता बनाया था आपको, वेलकम वाले थे, आप आए तक नहीं, आपको कम से कम दस मिनट भी आके जाना था। मतलब ये कुछ वर्ड है जो निपात पहचान लेते हैं, ठीक है। ऐसे मैंने कुछ एग्जाम्पल और लिए, हालांकि इनके बाहर कुछ भी नहीं है, ये पढ़ लिए तो इनके बाहर अव्यय में नंबर नहीं कटेगा आज के बाद, तय है ये, लेकिन बाकी हर किसी के अव्यय में नंबर कटेगा, ये भी मेरा वादा है, ध्यान रख लेना। एक वर्ड है तो, तो सविता तो घर में रहेगी, मतलब सविता फिक्स है कि सविता तो घर में ही रहेगी, बस और कहीं नहीं, नो घर पे रहेगी। मत, मत तो समझ, उधर मत जा, उधर मत जाओ, नो उधर मत जाइए, इधर मत जाइए, नो नो वहां मत जाओ, ठीक है। एक होता है न, ये नॉर्मल बोलचाल भाषा में बोला जाता है कि तुम्हें कहा न मैं नहीं जाऊंगा, तुमने कहा ना मैं नहीं जाऊंगा, ये नहीं ये रहा, तुम्हें मतलब तुम्हें मैंने कहा ना कि नहीं जाऊंगा, कहा ना, कहा न, न सही है, ध्यान रखना, न से एग्जाम्पल आ चुका है एग्जाम में, तो ध्यान रखना आपको न का मतलब है कि वो भी निपात है। एक वर्ड है भर, कि मैं नीतू को जानता भर हूं, नीतू नाम की लड़की है, मैं उसको मात्र जानता भर हूं, मतलब और कोई ज्यादा तो नहीं जानता, सिर्फ जानता हूं कि हाँ ऐसी कोई है यार, मतलब और बस, और मैं उसके बारे में ज्यादा सिर्फ जानता भर हूं, है ना। अपन कहते हैं ना कि हाँ थोड़ा बहुत, मतलब हाँ कभी मिले होंगे शायद, जानता भर हूं बस। एक होता है जीवन भर भी, ये भी सेंटेंस सही है, जीवन भर कठिन परिश्रम किया, तो ये भी भर से बनने वाले सेंटेंस है, ठीक है। वैसे एक वर्ड है मात्र, मात्र कि जैसे सेठ धनाराम थे, सेठ धनाराम बहुत पैसे वाला सेठ था, और सेठ धनाराम ने मात्र पांच सौ रुपए दिए, ठीक है, ऐसे थोड़ी दान करना, उसको तो बड़ा पांच छह करोड़ देने चाहिए थे, तो सेठ धनाराम ने मात्र पांच सौ रुपए दिए, ठीक है। एक वर्ड होता है केवल, केवल क्या हो जाएगा, बस केवल इतना ही मिलेगा, बस केवल इतना ही मिलेगा, या फिर इतना ही, केवल इतना ही, मतलब केवल वर्ड, तो आराम से पहचान लेना कि केवल का मतलब ये भी निपात है। ये है कि जैसा, सा, से, सी, इससे कुछ सेंटेंस निकलता है, जैसे कि राम को सीता सी पत्नी मिली और लक्ष्मण को और लक्ष्मण जैसा भाई, तो ध्यान रखना सी आ गया और जैसा आ गया, तो राम को सीता सी और लक्ष्मण जैसा भाई मिला। Okay, good night.